सो आप में से 90% लोग बहुत जादा less density hair patch चाता है जिसके अंदर उनकी scalp visible होगे बहुत जादा natural look है बट उनको ये नहीं बता क्या वो less density patch उनके लिए perfect है किया किस तरीकी की density उनके लिए अच्छी रहेगी सो इस वीडियो को एंग तक जरूर देखे आपको आज सारी की सारी information मिलेगी regarding density कि हम जब hair patch को choose करें अपने लिए तो किस तरीकी की density हमारे लिए better रहेगी या किस तरीके का density वाला patch हमें choose करना चाहिए सबसे बहले बात करते हैं कितनी तरीकी density available होती है hair patch के लिए so majorly 3 तरीकी density available होती है low density medium density and high density सबसे important चीज़ है आपके खुद के original बाल दिखे जो भी हम hair patch को लगाएंगे वह एड्लाइंड आपके original बालों के साथ मर्ज होना है तो आपके original बालों की density किस तरीकी की है उसे साब से आप कर सकते हैं कि कौन सी density का मैं patch लगवा हूं अगर आपके खुद के original बाल बहुत ज्यादा heavy density में तो medium to heavy density में जाहिए वह अगर आप कहेंगे कि मुझे बहुत ज्यादा light density patch में जाना है तो प्रॉपर तरीके से मर्ज नहीं होगा तो आप अगर कहीं से भी हेर पाच लगवा रहे हैं सबसे हेट के उपर बाल नहीं होते हैं सड़नली एक साथ बहुत जादा बाल आ जाएंगे तो हर किसी को और लगता है यह मेरा भी सजेशन रहता है कि आप बहुत जादा अगर आप बहुत जादा हे घरेवी जिफ्याच दाना है नहींट विज्प रहेगा साथ बहुत जादा बहुत जादा हेएंगे तो दिफिल रहता है दखेंगे जहीनकई एक उडियों डेंसिटी हमारे लिए परफेक्ट देंसिटी हरे दिया एक इंदर अगर मे डेंसिटी को कलको कराना है थो हम कम करा सकते हैं अगर अगर मेडियों डेंसिटी को यूज करें और future में आपको लगता है कि मुझे एक heavy density लूकी चाहिए so at the end आप एक heavy density को prefer कर सकते हैं so मेरा suggestion यह रहेगा go for a medium density patch so इसको हम दो parts में divide करेंगे low to medium density and medium to high density so इसके अंदर हम compare करने वाले कि एक low to medium density patch के अंदर versus high to medium density के patch के अंदर क्या majorly difference रहता है और हमारे लिए क्या बेटर रहेगा so आप उसके प्रॉंस और कॉंस को देख सकते हैं और उससे आप से आप डिसाइड कर सकते हैं कि मुझे light to medium density में जाना है medium to high density में जाना है so सबसे पहला और सबसे major difference जो है low to medium density patch and medium to heavy density के बीच में that is of life simple सी चीज समझिए जिस patch के अंदर बहुत ज्यादा बाल होंगे उसकी थोड़ी सी लाइफ ज्यादा ही रहेगी because जब हम use करते हैं कोई भी हेर पाच को तो उसके अंदर से थोड़े बहुत हमारे हेर निकलते है बिकाज यह 100% natural hair होते हैं तो जब हम अपने original बालों की तरह इन बालों को हम shampoo भी करेंगे conditioner भी करेंगे देखे एक patch जो होता है उसके अंदर बालों को note किया जाता है एक एक बाल उसके अंदर note करके डाला जाता है हेंड मेट सो जब हम उसको continuously wash करते हैं तो थोड़ा बहुत हमारे उस पैच के अंदर से हेर निकलते हैं अगर हमारा पैच होगा light to medium density में सो कहीं न कहीं उसकी life थोड़ी बहुत कम रहेगी as compared to medium and medium to high density अगर आपकी preference है कि मेरे को ऐसा पैच ही है जिसकी life बहुत जादा हो जिसकी life साल भरो डेड़ साल हो दो साल हो तो prefer करिए कि आप थोड़ा heavy density patch के अंदर जाए बिकास use करते करते है थोड़े बहुत उसके अंदर से hair निकलेंगे अगर हम थोड़ा सा light density patch के अंदर जाएंगे तो या तो हमें over a period of time उसके अंदर refilling करानी पड़ेगी otherwise कही ना कही उसकी life थोड़ी बहुत कम रहने वाली है second जो major difference रहता है that is of scalp visibility so अगर हम light to medium density patch के अंदर जाते हैं तो उसके अंदर कही ना कहीं हमारा scalp बहुत जादा visible होगा क्योंकि एक patch है जिसके अंदर बालों की quantity कम है तो उस net के थुरू आपकी scalp बहुत जादा visible होने वाली है as compared to medium to high density so अगर आपको एक ऐसा पैच चाहिए जिसके अंदर मेरी पूरी skin visible हो अगर कोई मैं partition निकालो तो प्रॉपर एक तरीके से मेरे को partition दिखे तो कही न कहीं आपके लिए light to medium density patch बेटर रहेगा अगर आप रखना चाहते हैं एक बिल्कुल free style look जिसमें आपको कोई partition नहीं निकालना so आप medium to heavy density की तरफ जा सकते हैं ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको heavy में ही जाना है third and most important point pricing अगर मैं बात करूँ light to medium density patch की कहीना के उसकी pricing थोड़ी सी जादा होती है as compared to heavy density उसका एक सबसे बड़ा major कारण रहता है noting because जितने भी हमारे light density patch होते हैं ऐसे patch होते हैं जिसके अंदर हमारी scalp visible हो उसके अंदर एक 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 बालों को pore किया आ जाता है तो उसकी जो noting की quality होते है that is very fine so एक patch को एक simple सी चीज मान के चलिए एक patch की जो pricing होती है वो 2-3 factors के उपर आ जाती है firstly hair quality secondly उसकी hair की noting क्या है third उसकी base quality क्या है so अगर मैं बात करूँ जो noting से मेरा मतलब है कि अगर एक patch है जिसके अंदर एक-एक बालों को pore किया गया है तो it takes a long time to make that patch as compared to ऐसे patch जिसके अंदर हमने दो बाल तीन बाल पोर करें तो कहीं न कहीं उसमें pricing का फरक आ जाता है तो अगर मैं बात करूँ light to medium density उसकी pricing आपको little bit high मिलेगी as compared to heavy density यहां पर एक सबसे बड़ा आप लोगों के मन में question आएगा कि यह patch की life भी कम है और उसका price भी जादा है तो यह जिस चीज़कों मैं बनाने में बहुत जादा time लगेगा यह बहुत जादा refine तरीके से वह बनेगी because जो light density patch होते हैं उनके अंदर पूरी scalp visible होती है तो उसमें बिलकुन noting इस तरीके से करी जाती है कि आपकी scalp के अंदर से वह एक एक बाल आ रहा है तो कहिने के little bit आपका price थोड़ा heavy होगा last point रहेगा weight का because obviously अगर वह light density और उसके अंदर बालो की quantity कम है and उसकी refining अगर हमने proper तरीके से करी हुई है so patch का weight बहुत जादा light हो जाता है so आपके head के ओपर बहुत जादा feel नहीं होता so बहुत जादा clients आते हैं वो कहते हैं कि मुझे बहुत ही light weight patch चाहिए मुझे एक ऐसा patch चाहिए जो मेरे head के ओपर बिल्कुल feel नहीं हो तो उनके लिए light density patch में आप जा सकते है otherwise आप एक थोड़े medium to high density patch में भी जा सकते हैं बहुत जादा measure फरक नहीं रहता है weight का but yes अगर आप एक बार light density को use करना start कर देंगे तो कहीं न कहीं heavy density आपको little bit weight लगेगा but अगर आप first time use कर रहे हैं so आप चाहिए less density में जाहिए चाहिए आप heavy density में चाहिए आपको weight का बहुत जादा फरक नहीं लगेगा because यह सिर्फ एक जाली के अंदर यह बालों को poor किया जाता है और patch के अंदर भी फिर cutting होती है so इसको आप ऐसे समझे लिए जो लोग cap पहनते हैं उनको तो बिल्कुल patch महसूस भी नहीं होता lastly एक मेरा suggestion रहेगा आप जब भी hair patch लगवाए so पहली बारी में उसको बहुत ज़ादा over cut मत कराईए over ज़ादा density उसके अंदर कम मत कराईए होता क्या है कि अभी हमारे head के उपर बाल नहीं है चाह हम इसके उपर suddenly 5% या even 10% बाल भी अगर आपके head के उपर suddenly रखेंगे ना तो वो हमेशा आपको ज़ादा ही लगने वाला है यह चीज मेरे पास हमेशा होती है चाहे क्लाइंट वो less density patch को prefer करे चाहे वो medium density को prefer करे या वो heavy density को prefer करे उस क्लाइंट को हमेशा density बहुत ज़ादा ही लगती है because वो एकदम से कोई चीज आपके head के उपर आई है एक चोटा से example है आपने एक बच्चे को देखा जो 2 साल का है and suddenly अगर मैं बात करूँ आप उसको 5 साल बात देखोगे या 10 साल बात देखोगे आप एकदम से आपको वो odd लगेगा and वो ही बच्चे अगर आपके सामने grow होगा तो आपको वो नहीं odd लगेगा तो क्या होता है जब हम hair patch को लगाते हैं तो वो एकदम से हमारी जितना bald area उस area को cover up करता है धीरे धीरे एक एक करके बालों को cover up नहीं करता तो हमेशा हमें density जादा लगती है and खुता क्या है कि जब हम hair patch को लगवाते हैं लगवाने के बाद वो आपकी head की shape लेता है दिखें जब हम कोई भी hair patch को बना रहे हैं उसके अंदर कोई hairstyle नहीं है अब यह आप screen पर भी देख सकते हैं यह patch है इसके अंदर कोई hairstyle नहीं बना हुआ तो हम इसको hairstyle को बनाएंगे जब हम इसी भी hairstyle को बनाते हैं तो आपके head के उपर proper तरीके से set होने में time लेता है आपने कभी यह चीज़ notice करी है कि अगर आपने एक partition बनाया हुआ और आप suddenly partition को change करेंगे तो बालों के अंदर बहुत जादा bounce आ जाता है तो ऐसे ही होता है कि जब भी हम hair patch को लगाते हैं तो आपके head के उपर जब हम उसको set करते हैं तो little bit वो bounciness रहता है वो आपकी head की shape के accordingly पूरा settle नहीं होता तो यह मेरा एक आपसे suggestion है आपको एक request है आपसे कि आप जब भी कहीं से भी hair patch लगवाए बहुत जादा density को कम मत कराईए बिकास आप density को कम कराना लेंद को कम कराना कभी भी करा सकते हो बट एक बार अगर आपने density कम करा दिया एक बार आपने बालों की length को बहुत जादा छोटा करा दिया तो आप उसको इंक्रीज नहीं कर सकते तो इस चीज का आप ध्यान रखे बाकी आपकी ओरिजनल बालों की density किस तरीके से है या आपकी इनो अगर आपको less density में जाना है तो उसके क्या benefits हैं heavy density में जाना है तो उसके क्या drawbacks है उस सारी चीजे में आपको इस वीडियो के इंदर बताई है I hope आपको इस वीडियो अच्छी लगी हो and yes इस चैनल को भी subscribe कर लीजे फटाफट 100 के कराई है काफी सारे giveaways and काफी सारी चीजे आ रही है Thank you so much for watching this video and इस वीडियो को like भी जरूर कर दीजेगा and आपके मन में अगर अभी भी कोई question है कोई doubt है तो उसको comment भी कर दीजे मैं कोशिच करूँगा कि मैं उसको next video के इंदर cover up करूँ